इंडिया के अंदर यदिभ के बात कि जाए तो मार्केट के ना तो इसना जादा कॉंपिटिसãyn है ना ही इतनी ज्यादा कंपनीज है जो कि इलेक्रिकंव ह्ट के अंदर बाइक सैग्मेंट को लॉंच कर चुकी है और जो अभी तक लॉंच हो चुकत हैं पे चल रहा है या तो गूरो में कंविले के शिबिम्स पमेर तक रहे है या तो ऑगर या की टो आख करने वाले हैं इंडिया की अलत्री है यह ओबना की आरो पूरद ऐन्दीड है झात करने हैं परफिम्ट Ren reven की ravonne में अब तो तीनों इलेक्ट्रिविकल की बात करें चाहे मैंटर एरा हो या फिर रिवाल्ट की आजी 400 हो अब इन तीनों के अंदर प्राइजिंग तो आपके सामने में आपे डिस्प्लेय कर रहा हूं जिसमें एक सो रूम प्राइज एरा का कितना है अब यह प्राइजिंग आपकी सिटी आपकी स्टेट के साफ से प्राइजिंग जो है ओन डिफ्रेंस आ सकता है तो वही मतलब इसके उपर प्लस एड़न कर लेना आप लगभग 12-15 रुपए के आसपास यह तो हो गई प्राइजिंग की बात लेकिन अगर आप अभी से मोटों तो अब वीडियो देख रहे हुत尤 आपको पता होगा है हम बात करते हैं लुक्स तो लुक्स कमपैरिजन की बात करूए तो तो तीनो में मेरा पर स сок बुक कर रखी है और मैंने जब बुक कई तो में को प्राइजिंग मिल रही है एक लाग प्राइज और पर एक्सोरूम हाँ अगर टाइम पर आता है तो मैं इसको जरूर पर्चेस करूंगा बाकि अगर बात करें ऑबन आरो आर की और रिवॉल्ट की आरवी 400 तो फर्स नंबर आपको सिमीलर ही स्मार्ट फिचर देखने को मिलेंगे हां मैंटर की एरा जो है वह आज की रेट में एक्सोरूम प्राइज ए एक लाग तरह तरह जान नहीं मिलेंगे लेकिन स्मार्ट फिचर लेने हैं तो दर्ज़वर्प एक्स्राइप करने पड़ेंगे और उसके अंद लेक्ते हैं चीनों की प्राइजिंग में दिफेरंस आपने तो इकषन हैं तो सबसे मेहंगी चीज कुछ है तो वह उसकी बैग्तरी है अब एरा के अंदर आपको बैटरी मिलती है 5 kWh, और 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 रिवोल्ट रवी 400 के अंदर मिलती है 3.24 kWh, अभी एरा के अंदर तो लिखिने मायन है, लेकिन अबेन के अंदर जो है वह आपको LXP बैटरी मिलती है, फिर बात आती है अगर चार्जिंग की तो तीनो ही फास्ट सपोर्ट करता है, और 0-80 जाने के अंदर, मैटर एरा लेगा लगबग 2-5 घंटे, अब लेगा फिक्स 2 घंटे, और रिवोल्ट लेगा 0-75% जाने में 3 घंटे, और फुल चार्ज का तो लगबग 3-5 घंटे का टाइम, बैटरी के बाद बात आती है रेंज की, अब मैटर ए बैटरी पैक तो लेकिन रेंज सबसे जादा है, 187 कंपनी क्लेम कर रही है, 150 के एपरोक्स हम मान सकते है, आ जाएगी, वहीं रिवोल्ट आर्वी 400, 150 कंपनी क्लेम कर रही है, 120-125 के आत्वास आपको रियल वर्ड में देखने को मिलती है, पिर बात कर रहें, अगर मोटर की तो तीनो के अंदर आपको PMS हम मोटर मिलती है, मतलब मिडार मोटर मिलती है, हाला कि मेरे जासाफ कर में mind drive देखने में दिखता हूं, rooms ह Table एलेक्ट्रिक में भी आनी है तो उसके अंदर गियर सिस्टम होना चीए और तभी सचमयार एक फील आता है वाइट चलाने का तो यही रीजन है मेरा मैटर एरा बुक करने का तो पावर में क्या के डिफरेंसीज है तो मैटर एरा के अंदर आपको मैग्जिम पावर मिलती है 10, आपको मैग्जिम पावर मिलती है 8000 वाट की वही रीवाल्ट आर भी 400 के अंदर आपको वैबसेट के उपर 3000 वाट देखने को मिलेगी लेकिए वह नॉमीनल है मैग्जिम पावर है 5000 वाट बागी तीनों में आपको रियर और फ्रेंट डिस ब्रेक मिल जाते हैं ड्यूल सब सब कुछ चीज़े मिल जाती है 17 इंच के आपको इसके अंदर वील देखने को भी लेंगे फ्रेंट में और रियर में बागी वारंटी की बात करें तो वही बेसिक वारंटी सारी कंपना जो देघी है वही मिल रही है इसके अंदर भी 3-3 साल की रिवाल्ट में सायद आपको वहीं बात करें मैटर अटर तो अब प्री बूकिंग पर चल रहा है और डिलीवरी रेट के आउने वाली मैटर अटर आरा कि वह मैं आपको बता देता हूं वाग उतके ऊपर एक सेपरेड वीडियो जल्दी ही लेकर आने वाला हूं तो डिलीवरी रेट फर्स्ट क्वारर ह हो सकता है 2024 का जो कि काफी डिले कर रहा है कमपनी क्योंकि उसके बाद तो ओला की तरफ सी बाइक्स आने वाली है तो ओला बाइक्स का भी इनतियार रहे अगर आप बाइक पसंद करते तो इन तीनों में से कौन सी आप पसंद करते या कौन सी लेना पसंद करोगे अगर इन फुचर लेना भी चाहोगे तो हाँ आपका कमेंट ओला भी हो सकता है तो ओला भाइक भी आप लिख सकते हो तो मिलते आप सब्सक्राइब वीडियो में ओके बाई